हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप घर में अच्छी तरह से स्वाध्याय कर रहे होंगे। आज मैं फिर आपके बीच एक नया टॉपिक लेकर के आया हूं। यह B A part two geography honours का Paper-4 है, जिसका यूनिट, अ, फर्स्ट है और इस यूनिट में टॉपिक है डेयरी फार्मिंग। तो आपके एग्ज़ाम्स में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वह पूछा जाता है कि विश्व में दुग्ध उत्पादन कृषि की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन करें, या फिर आपसे पूछा जाता है कि विश्व में डेयरी फार्मिंग की विशेषताओं का उल्लेख करें। तो इसी चीज़ पर, इसी टॉपिक पर आज मेरा चर्चा होगा और इसमें हम आज बताएंगे आपको कि डेयरी फार्मिंग उद्योग के लिए क्या भौगोलिक कारक है जो इसके लिए ज़रूरी है। इसके साथ-साथ मैं आपको बताऊंगा कि डेयरी फार्मिंग विश्व के किन किन देशों में मुख्य रूप से की जाती है, और फिर मैं चर्चा करूंगा कि डेयरी फार्मिंग की प्रमुख विशेषताएं क्या है। तो ये हमारे सारे टॉपिक के सारांश हैं, अ, मूल बिंदु हैं जिसकी चर्चा आज मैं करूंगा। तो आइए सबसे पहले हम जानें कि डेयरी फार्मिंग की किस तरह की फार्मिंग है। तो यह एक प्रकार की सघन कृषि है जो पशुपालन उद्योग से संबंधित है, और इसे यह भी कह सकते हैं आप कि यह कॉमर्शियल डेयरी फार्मिंग सबसे उन्नत तथा कुशल प्रकार की कृषि है। यह दोनों ही गोलार्धों में शीतोष्ण कटिबंधों में मुख्य रूप से अस्थायी चारागाहों के उपयोग पर आधारित है। इसका उदय उत्तरी यूरोप में मध्य युग में अब हम जानेंगे कि डेयरी फार्मिंग के लिए क्या भौगोलिक कारक जरूरी है।
हुआ था।
तो पहला है इसका जलवायु। तो डेयरी पशुओं के लिए 10 डिग्री सेल्सियस से 17 डिग्री सेल्सियस तापमान और 50 से 75 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा का प्रदेश अनुकूल होता है, क्योंकि ऐसे प्रदेश में चारा घास की अच्छी उपलब्धता होती है। दूसरा है इसमें दूध उद्योग के लिए गर्मी का तापमान 27 डिग्री सेल्सियस से अधिक नहीं होना चाहिए, नहीं तो दूध और उससे बने उत्पाद <clears throat> शीघ्र खराब हो जाएंगे। तीसरा है शीतकाल में तापमान हिमांक से नीचे नहीं जाना चाहिए और मौसम, मौसम पाला रहित होना चाहिए, अन्यथा पशु दुर्बल हो जाएंगे।
तो कुल मिलाकर आप कह सकते हो कि इसके लिए समशीतोष्ण आर्द्र और आर्द्र महाद्वीपीय जलवायु उपयुक्त मानी जाती है। दूसरा है इसका कारक स्वच्छ जल। दूध देने वाली गायों को पीने के लिए बड़ी मात्रा में स्वच्छ जल की आवश्यकता होती है। औसत गाय को प्रतिदिन 200 लीटर जल बहुत आवश्यक है। तीसरा इसका कारक है वर्ष भर उदारतापूर्वक चराई। डायरेक्ट डेयरी के पशुओं को वर्ष भर उदारतापूर्वक चारा खिलाना आवश्यक है। इसके लिए पशुओं को चारागाह पर चराया जाए या शुष्क घास तथा साइलेज के रूप में खेतों में उगाकर पशुओं को खिलाया जाए। चौथा है बाजारों की समीपता। दूध तथा उससे बने पदार्थ शीघ्र नष्ट होने वाले होते हैं, अतः इसके शीघ्र बिक्री के लिए डेयरी फार्म के नज़दीक उपभोक्ता बाजार होना चाहिए। पांचवा जो है वह है पूंजी। डेयरी उद्योग एक सघन फार्मिंग का उद्योग है। इसमें भारी मात्रा में पूंजी निवेश करना पड़ता है, इसलिए इसमें बहुत अधिक पूंजी की आवश्यकता जरूरी है। छठा है उत्तम परिवहन। दुग्ध उद्योग के लिए उत्तम परिवहन साधनों का होना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि दूध या दूध से बने पदार्थ जल्दी खराब हो जाते हैं, इसलिए स्थानीय और प्रादेशिक दोनों प्रकार का परिवहन सुलभ होना चाहिए ताकि ताज़े दूध, क्रीम और मक्खन उपभोक्ताओं को समय पर प्राप्त हो जाए। सातवां है इसका परीक्षण और आविष्कार। गायों की नस्लों और उनके स्वास्थ्य के विषय में चारे, जल, दिनचर्या, रहन सहन के बारे में गायों की दूध देने की क्षमता वृद्धि, दूध में मक्खन की मात्रा और इनके अनुकूलतम वातावरण के विकास में लगातार आविष्कार की आवश्यकता होती है, इसलिए जिसके लिए वैज्ञानिक प्रयोग होते रहना चाहिए और इस दिशा में अच्छे नस्लों का, अच्छे मशीनों का और इसके दूध और दूध से बने पदार्थों को अधिक से अधिक सुरक्षित रखा जा सके, इसके लिए लगातार जो है वैज्ञानिक आविष्कार प्रयोग होते रहना चाहिए। अब हम चर्चा करेंगे विश्व के प्रमुख दूध उत्पादक क्षेत्र। तो अमेरिकी देशों में यदि देखें तो संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा यह मुख्य दूध उत्पादक देशों में गिना जाता है। यूरोपीय देशों में यदि देखें तो यूरोपीय देश के अंतर्गत विश्व का बयालीस प्रतिशत से अधिक दूध का उत्पादन होता है। यहाँ के प्रमुख जो दूध उत्पादक देश हैं वह है रूस, Germany, France, United Kingdom, Ukraine, Poland, Italy, Netherland, Ireland, Spain, Czechoslovakia, Denmark, Belgium एवं लग्जमबर्ग। ये प्रमुख दूध उत्पादक देश हैं। इसके साथ ही एशिया में यदि हम देखें कि दूध का उत्पादन किन किन देशों में मुख्य रूप से होता है तो यहाँ भारत, चीन, जापान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, तुर्की आदि प्रमुख दूध उत्पादक देश हैं। इसके अलावे ऑस्ट्रेलिया तथा न्यूजीलैंड संयुक्त रूप से विश्व का पाँच प्रतिशत दूध का उत्पादन करता है। अब हम चर्चा करें डेयरी फार्मिंग की विशेषताएँ। तो इसकी प्रमुख विशेषताएँ जो हैं वह इस प्रकार से चर्चा किया जा सकता है। पहला है, डेयरी फार्मिंग एक पूंजी प्रधान सघन कृषि है। कृषकों को अपने मवेशियों को शीत ऋतु में ठंड से बचाना पड़ता है। एक आधुनिक डेयरी फार्म की अवसंरचना में भारी निवेश करना पड़ता है, क्योंकि इसे पशुओं के शेड, दूध दूहने वाली मशीनें, प्रशीतक, साइलो, बाड़ें आदि बनाने तथा चिकित्सा, चिकित्सीय सेवाओं की आवश्यकता होती है। दूसरा है कमर्शियल डेयरी फार्मिंग एक सघन श्रम व्यवसाय भी है, क्योंकि इसमें श्रमिकों को पशु प्रजनन, पोषण, दुग्ध दोहन आदि में निरंतर सक्रिय रहना पड़ता है। तीसरा, डेयरी फार्मिंग प्रदेश की उत्पादकता बहुत ऊँची होती है। शीतोष्ण आर्द्र प्रदेशों में एक स्वच्छ गाय तीन हज़ार लीटर तक प्रतिवर्ष दूध देती है। चौथा है, सभी डेयरी प्रदेशों में उच्च स्तर का वाणिज्यीकरण मिलता है। वैज्ञानिक विधि से प्रबंधित फार्म के लाभ भी अधिक मिलते हैं। पशुओं के नस्ल सुधार पर विशेष ध्यान दिया जाता है। पांचवा है, डेयरी फार्म दूध तथा इसके उत्पादों का उत्पादन करते हैं। कुछ फार्मों पर दूध के अपेक्षा दुग्ध पदार्थों का विशेषीकरण मिलता है। सामान्यतः नगर से दूर स्थित फार्मों पर ताज़े दूध का उत्पादन कम होता है। यहाँ मक्खन, पनीर तथा चूर्ण रूप में दूध का उत्पादन होता है, क्योंकि ये कम विनष्टशील है, पदार्थ है। वैसे अब प्रशीतक, पाश्चरीकरण तथा संरक्षण की अन्य प्रक्रियाओं के विकसित हो जाने से बाज़ार से दूरी का अधिक महत्व नहीं रहा है। छठा है, डेयरी फार्मिंग करने वाले अपने उत्पादों को सीधे उपभोक्ताओं को नहीं बेचते, वे थोक व्यापारियों को दूध बेचते हैं, जो उसे फुटकर व्यापारियों को बेचते हैं। फुटकर व्यापारी उसे उपभोक्ता में वितरित कर देते हैं। यूएसए में दूध को घरों तक पहुंचाने का प्रचलन नहीं है, जबकि यूनाइटेड किंगडम में अब भी यह प्रचलित है।
सातवां है, डेयरी पदार्थों का विशेषीकरण प्रदेश से प्रदेश में भिन्न है। यूनाइटेड किंगडम तथा यूएसए में बड़े औद्योगिक नगरों के निकट दूध की भारी मांग के कारण बड़े पैमाने पर दूध का उत्पादन किया जाता है। न्यूजीलैंड तथा ऑस्ट्रेलिया मक्खन तथा पनीर का उत्पादन करते हैं। आठवां है, कमर्शियल फार्मिंग के अन्य प्रकारों की भांति डेयरी कृषक भी घटती हुई आय तथा बढ़ते हुए उत्पादन मूल्यों जैसी आर्थिक समस्याओं का सामना करते हैं। तो आपने देखा कि किस तरह से जो है डेयरी फार्मिंग में किस किस तरह की भौगोलिक दशाएँ या भौगोलिक कारक की आवश्यकता होती है। फिर आपने देखा कि विश्व में किन किन क्षेत्रों में प्रमुख रूप से डेयरी फार्मिंग की जाती है और फिर आपने जाना कि डेयरी उद्योग की या डेयरी फार्मिंग की प्रमुख विशेषताएँ क्या है। और अंत में आप इसके निष्कर्ष के रूप में जान सकते हैं कि मांस, मछली, अंडा के विकल्प के रूप में मात्र दूध तथा उससे बने पदार्थ ही है। यही कारण है कि जिन प्रदेशों के प्रति व्यक्ति आय अधिक होती है, वहाँ दूध तथा उससे बने पदार्थ का उपयोग अधिक होता है। यूरोपीय तथा अमेरिकन देशों में प्रति व्यक्ति आधा लीटर दूध खपत है। और आप यदि इसको इंडिया के परिप्रेक्ष्य में देखेंगे तो यहाँ पर एक चौथाई लीटर दूध भी एक व्यक्ति को नहीं प्राप्त होता है। तो छात्रों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आज का टॉपिक आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे, अच्छा लगा होगा आपको, आप इसे तैयार कर लेंगे। फिर मैं मिलूँगा अगला टॉपिक लेकर के अगली बार। तब तक के लिए thank you. आप खुश रहिए, मस्त रहिए और स्वाध्याय कीजिए। धन्यवाद।